Hello everyone, welcome to school Raj theory. तो आज हम देखेंगे Class 8 सब्जेक्ट Hindi का चैप्टर फर्स्ट ध्वनि का Grahkarya, जो कि स्माइल ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा अध्ययनरत सभी विद्यार्थियों को उनकी कक्षा के अनुसार दिया जा रहा है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दिया गया यह Grahkarya दिनांक 3 दिसंबर 2020 का है। इन प्रश्नों को अपनी किताब में हल करें एवं अपने शिक्षक के साथ इसे साझा करें। क्वेश्चन फर्स्ट है, ध्वनि कविता के रचयिता का नाम बताइए। आंसर देखते हैं। आंसर है, ध्वनि कविता के रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, बसंत ऋतु के आने पर प्रकृति में क्या-क्या परिवर्तन दिखाई देते हैं? आंसर देखते हैं। आंसर है, बसंत के आगमन पर पेड़ों में पत्तियां, नई डालियां, कलियां आदि आ जाती हैं, अर्थात पेड़ का स्वरूप ही नवीन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है, निम्न शब्दों के अर्थ बताइए। कर, मनोहर, गात, पात इत्यादि शब्दों के अर्थ बताने हैं। सबसे पहले आंसर में देखते हैं कर का अर्थ जो होता है हाथ, मनोहर जिसका अर्थ होता है सुंदर, गात जिसका अर्थ होता है शरीर तथा पात जिसका अर्थ होता है पत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। यहाँ हमें ध्वनि पाठ की कुछ पंक्तियां दे रखी हैं, जिनके बीच में जो रिक्त स्थान है उनको पूरा करना है। तो पंक्ति कुछ इस तरह से है, पुष्प पुष्प से रिक्त स्थान लाल सा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का रिक्त स्थान सहर्ष सींच दूंगा मैं। तो आंसर होगा, पुष्प पुष्प से तंद्रा लस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। और इस Grahkarya का लास्ट क्वेश्चन है, ध्वनि कविता में कवि ने क्या संदेश दिया है? आंसर है, ध्वनि कविता का यह संदेश है कि हमें अपने जीवन में कभी भी हताश और उदास नहीं होना चाहिए। अपने जीवन में उत्साह और आनंद को सदैव बनाए रखना चाहिए। तो ये था ध्वनि पाठ का Grahkarya। हम आगे भी इसी तरह अन्य पाठ के Grahkarya देखेंगे, तो जुड़े रहिए School Raj Theory चैनल के साथ और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।